Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह YouTube पे वीडियोस बनाते हो या बनाना चाहते हो तो आपको पता ही होगा, लोग आपकी वीडियोस तभी देखना पसंद करेंगे जब उसकी वॉइस क्वालिटी या Audio Quality अच्छी हो। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Audacity voice editing software से अपने नॉर्मल वॉइस को कैसे बेस्ट क्वालिटी वॉइस बना सकते हो। तो बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। Welcome friends, मेरा नाम है अमोल और आप देख रहे हैं eworld hub YouTube channel. तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना वीडियो रिकॉर्ड कर लेना है। आपको एग्जाम्पल देने के लिए मैंने ऑलरेडी एक सैम्पल वीडियो क्रिएट करके रखा है। सबसे पहले आपको Audacity software को ओपन कर लेना है। अपने रिकॉर्ड किए वीडियो को ड्रैग करके Audacity software में लाना है। उसके बाद यहाँ पे जूम का ऑप्शन होगा, उसे क्लिक करके ऑडियो को जूम करना है। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने ऑडियो में से नॉइज को रिमूव करना है। आपको नॉइज का पार्ट सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ से नॉइज का पार्ट सेलेक्ट करता हूँ। फिर आपको इफेक्ट ऑप्शन को क्लिक करना है। वहाँ से नॉइज रिडक्शन ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो गेट नॉइज प्रोफाइल, उसे क्लिक करना है। कंट्रोल ए से पूरा ऑडियो सेलेक्ट करना है। फिर से इफेक्ट ऑप्शन में जाना है, फिर नॉइज रिडक्शन ऑप्शन को क्लिक करना है और फिर ओके कर देना है। आपको बस एक ही बार नॉइज रिमूव करना है। अगर आप दो तीन बार नॉइज को रिमूव करते हो तो आपकी ओरिजिनल वॉइस क्वालिटी खराब हो जाएगी, तो इसीलिए आपको एक बार ही नॉइज को रिमूव करना है। फिर से कंट्रोल ए प्रेस करके ऑडियो को सेलेक्ट करना है। फिर से जाना है इफेक्ट ऑप्शन में, यहाँ पे इक्वलाइजेशन ऑप्शन होगा, उसे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे सेलेक्ट कर्व ऑप्शन में जाके बास बूस्ट ऑप्शन को क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। फिर से इफेक्ट ऑप्शन में जाना है, फिर से इक्वलाइजेशन ऑप्शन को क्लिक करना है और फिर यहाँ से ट्रेबल बूस्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और फिर यहाँ से ओके कर देना है। फिर से आपको इफेक्ट ऑप्शन में जाना होगा और फिर आपको कंप्रेसर ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग दी है वही रखना है और सिर्फ ओके कर देना है। फिर से इफेक्ट ऑप्शन को क्लिक कीजिए। फिर आपको जाना होगा नॉर्मलाइज। यहाँ पे जो भी बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग दी है वही आपको रखना है, सिर्फ आपको ओके कर देना है। तो मैं अभी ऑडियो को प्ले करके दिखाता हूँ। दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह YouTube पे वीडियोस बनाते हो या बनाना चाहते हो तो आपको पता ही होगा लोग आपकी वीडियोस तभी देखना पसंद करेंगे जब उसकी वॉइस क्वालिटी या audio quality अच्छी हो। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Audacity voice editing software से अपने नॉर्मल वॉइस को कैसे बेस्ट क्वालिटी वॉइस बना सकते हो। तो बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह YouTube पे वीडियोस बनाते हो या बनाना चाहते हो तो आपको पता ही होगा लोग आपकी वीडियोस तभी देखना पसंद करेंगे जब उसकी वॉइस क्वालिटी या audio quality अच्छी हो। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Audacity voice editing software से अपने नॉर्मल वॉइस को कैसे बेस्ट क्वालिटी वॉइस बना सकते हो। तो बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। तो आपको काफ़ी डिफरेंस नज़र आ रहा होगा। तो बस आपको ये फोर स्टेप्स फॉलो करने हैं। अभी हम इस ऑडियो को एक्सपोर्ट करेंगे। उसके लिए आपको जाना होगा फाइल ऑप्शन में export, export as M P three. आपको जिस नेम से फाइल सेव करना है वो आप यहाँ पे नेम दे दीजिए। फिर यहाँ पे quality three twenty K B P S कर लीजिए। फिर इसको सेव कर देना है। फिर यहाँ से ओके कर लीजिए। तो हमारी ऑडियो अभी एक्सपोर्ट हो चुकी है। ऑडियो एक्सपोर्ट हो जाने के बाद आपको वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर ओपन कर लेना है। अभी हमने जो ऑडियो एक्सपोर्ट की है उसको यहाँ पे ऐड कर देना है।
ओरिजिनल वीडियो की वॉइस को म्यूट कर देना है और फिर वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। तो दोस्तों, आप इस तरह से अपनी नॉर्मल वॉइस को बेस्ट क्वालिटी वॉइस बना सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा नहीं लगा तो आप इसे डिसलाइक कीजिए। लाइक्स का टारगेट रखते हैं हंड्रेड लाइक्स। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।